नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीम हो रहे comedy show द ग्रेट इंडियन कपिल शो के मेकर्स को लीगल नोटिस मिला है। आरोप है कि शो के एक सेगमेंट में नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर का अपमान किया गया है। खबरें ये भी है कि सलमान खान की प्रोडक्शन टीम को भी लीगल नोटिस मिला है, जो पहले शो के प्रोडक्शन का हिस्सा थी। विवादों के बीच उनकी टीम ने सफाई देते हुए कहा कि उनका शो से कोई लेना देना नहीं है। स्टेटमेंट में लीगल नोटिस मिलने की खबर का भी खंडन किया गया है। बीबीएमएफ के अध्यक्ष ने हाल ही में अपने लीगल एडवाइजर नपेंद्र राय के जरिए शो के उस सेगमेंट पर नाराजगी जाहिर करते हुए चिंता व्यक्त की, जिसमें नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर के लिए अपमानजनक बातों का इस्तेमाल किया गया था। उनका कहना है कि शो में सांस्कृतिक पहलुओं को गलत तरह से पेश किया जा रहा है। उन्होंने शो में रविंद्रनाथ टैगोर की विरासत का अपमान करने का भी आरोप लगाया है। इस मामले में एक नवंबर को मंडल की तरफ से एक कानूनी नोटिस जारी कर कहा गया कि सीरीज न केवल नोबेल पुरस्कार विजेताओं की विरासतों को धूमिल कर रहा है, बल्कि धार्मिक भावनाओं को भी ठेस पहुंचा रहा है। द ग्रेट इंडियन कपिल शो के अलावा सलमान खान की प्रोडक्शन टीम को भी लीगल नोटिस मिलने की खबर है। विवादों के बीच उनकी टीम ने एक स्टेटमेंट जारी कर साफ किया है कि उनका शो से कोई लेना देना नहीं है। रिपोर्ट्स है कि सलमान खान की प्रोडक्शन टीम को भी नोटिस मिला है। हालांकि ये खबरें गलत है। उनके प्रोडक्शन का नेटफ्लिक्स पर प्रसारित हो रहे शो से कोई ताल्लुक नहीं है। ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स में स्ट्रीम किए जाने से पहले सलमान खान कपिल शर्मा के शो को प्रोड्यूस कर रहे थे। हालांकि ओटीटी में आ रहे शो में उनका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।